हेलो गाइज, आप सभी विद्यार्थियों का स्वागत है। जैसे कि आज की क्लास में बच्चा एंट्रेंस एग्जाम polytechnic फिजिक्स का महाप्रलय, ऑल स्टूडेंट का welcome है। और आज बेहतरीन क्वेश्चन जिसमें आप सरल लोलक में फंस जाते हैं, द्रव्यमान हुआ चाहे लंबाई हुआ चाहे उनकी आवृत्ति को लेकर, तो उस पर आधारित प्रश्न है जिसमें आपके प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन के साथ सुपर फास्ट रिवीजन के साथ रात के नौ बजे स्टार्ट करते हैं। आइए देखिए पहले क्वेश्चन को आप एक साथ में, और एक बार शेयर कर दीजिए विद्यार्थी जिन्होंने अभी तक शेयर नहीं किया है तो शेयर कर दीजिए। पहला क्वेश्चन आ चुका है आपके सामने। पहला क्वेश्चन, पहला क्वेश्चन कहता है कि दोलन करती किसी वस्तु की आवृत्ति पांच प्रति सेकंड है। कितनी है बच्चा? पांच प्रति सेकंड है, तब इसका आवर्तकाल क्या होगा? कौन से विद्यार्थी सबसे पहले आंसर देंगे? सेकंड दे रखा है, प्रति सेकंड किसका मात्रक है? प्रति सेकंड कह दीजिए या सेकंड इनवर्स कह दीजिए बच्चा, यही होता है ना। प्रति सेकंड यानी ऐसे लिखा जाता है और इसी को हम लिखते हैं सेकंड इनवर्स या हर्ट्ज लिखते हैं, या हर्ट्ज लिखते हैं। किसका मात्रक है? कहेंगे आवृत्ति का मात्रक है। यानी आवृत्ति आपको दे रखी है, कितनी दे रखी है? पांच दे रखी है, पांच दे रखी है, पांच हर्ट्ज दे रखी है। अच्छा, आवर्तकाल पूछा है क्या होगा, तो आप जानते हैं, क्या जानते हैं, क्या जानते हैं बच्चा कि टी बराबर, टी बराबर एक बटा एन। कौन सा विद्यार्थी है जो कि नहीं जानता है? ऐसा तो कोई नहीं होगा कि जो ये संबंध नहीं जानता है। तो टी बराबर वन अपान एन, तो आप कहेंगे टी बराबर एक बटा पांच। आंसर क्या आ जाएगा? एक बटा पांच, यानी दशमलव में बदल देंगे तो क्या आ जाएगा बेटा? जीरो दशमलव दो वाला आंसर बिल्कुल सही है, जीरो दशमलव दो वाला आंसर बिल्कुल सही है, यानी ऑप्शन नंबर ए। खत्म, पूरा विश्लेषण हो चुका। आइए, घड़ी में घंटे वाली सुई का आवर्तकाल क्या है? घड़ी में घंटे वाली सुई जो एक एक घंटा पर रोटेट होती है, घंटे वाली सुई का आवर्तकाल क्या है? कौन से विद्यार्थी सबसे पहले आंसर दे रहे हैं? कौन से? बारह घंटे, बिल्कुल सही, क्योंकि घड़ी में जो घंटा वाला है भाई, घंटा वाला, घंटा पांच चार तीन दो एक ग्यारह दस नौ आठ सात, है ना। तो जो घंटा वाला छोटका वाला है, फिर बड़ा वाला होता है ऐसे, है ना, इसमें छोटी सी सेकंड वाली होती, पतली सी। तो ये घंटे का पूछा था कि आवर्तकाल क्या होगा, तो बारह घंटा ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल सही है। घड़ी की सुइयों की गति होती है, कैसी गति होती है? हाँ? घड़ी की सुइयों की गति होती है बच्चा, कैसी गति होती है बताइए? घड़ी की जो सुइयां होती हैं वो किस तरीके की गति करती हैं? तो आप कहेंगे आवर्ती गति करती हैं, आवर्त गति करती है, यानी ऑप्शन नंबर बी। अगला क्वेश्चन बच्चा, अगला क्वेश्चन आपके सामने देखिए, एक कण, एक कण बीस सेकंड में दस कंपन करता है, तो इसका आवर्त काल क्या हो जाएगा? एक कण कितना करता है? एक कण आप कहेंगे 20 सेकेंड में 10 का करता है। तो यानी आप कहेंगे आवर्त काल बराबर, फार्मूला लिख लीजिए, डायरेक्ट फार्मूला लिख लीजिए, आवर्त काल बराबर क्या हो जाएगा, क्या हो जाएगा, कंपनों की, कंपनों में लगा समय, कंपनों में बच्चा लगा समय, कंपनों में लगा समय डिवाइड बाय किससे हो जाएगा, भागा किससे देंगे, लगा समय कंपनों की संख्या से, कंपनों की संख्या से भाग दे देंगे, आंसर आ जाएगा। तुरंत फार्मूला लिखिए, कंपनों में लगा समय कितना है, समय कितना है बच्चा, कहेंगे 20, संख्या कितनी है 10, कितनी बार में, दो बार में, आंसर क्या आया, दो, ऑप्शन नंबर ए, खत्म। अगला क्वेश्चन, सरल आवर्त गति करते हुए एक कण साम्य स्थिति से चार, चार सेंटीमीटर दूर पर त्वरण 16 सेंटीमीटर सेकेंड में, तो इसका आवर्त काल क्या होगा। बच्चा सेंटीमीटर में दिया है तो पहले इसको चेंज करना पड़ेगा, किस में चेंज करना पड़ेगा, पहले आप इसको मीटर में चेंज करेंगे, मीटर में चेंज करने के बाद इसको सॉल्व करेंगे। किसका आंसर आ रहा है भाई, किसका आंसर आ रहा है, क्या हो जाएगा, तीन दशमलव एक चार, तीन दशमलव एक चार सेकेंड, बिल्कुल सही, ऑप्शन नंबर ए। सातवें नंबर का क्वेश्चन, सरल आवर्त गति में क्या स्थिर रहता है, पूछ रहा है कि सरल आवर्त गति में बच्चा क्या स्थिर रहता है, तो आप कहेंगे आयाम, जो आयाम है बच्चा ए जो है ये स्थिर रहता है किसमें, सरल आवर्त गति में। अगले क्वेश्चन पर, सरल आवर्त गति किस भौतिक राशि के संरक्षण पर आधारित है, किस भौतिक राशि के संरक्षण पर आधारित है, तो कहेंगे यांत्रिक ऊर्जा के संरक्षण पर आधारित है। किस भौतिक राशि के, तो यांत्रिक ऊर्जा के संरक्षण पर आधारित है, ऑप्शन नंबर सी, बिल्कुल सही। अगला क्वेश्चन देखिए, सरल आवर्त गति करते कण की अधिकतम विस्थापन स्थिति में गतिज ऊर्जा होती है। सरल गति करते हुए कण की अधिकतम विस्थापन में जो स्थिति, जो स्थित है गतिज ऊर्जा वो कैसी होती है, कितना होता है भाई, कितना होता है बताइए, कितना हो जाएगा, सही ऑप्शन बता रहे हैं शून्य होता है ए, कितना हो जाएगा, शून्य हो जाएगा। ये सभी प्रीवियस ईयर के एक जगह पर कलेक्टिव किए गए क्वेश्चन है, जो कि अगर पूछेगा तो इसी में से आएगा बिल्कुल। सरल आवर्त गति करते कण की स्थितिज ऊर्जा न्यूनतम होती है। सरल आवर्त गति की जो कण है, गति करते हुए कण की स्थितिज ऊर्जा न्यूनतम होती है। कब न्यूनतम होती है बच्चा, पूछ रहा है कब न्यूनतम होती है, तो कहेंगे साम्य स्थिति पर। कब न्यूनतम होगी, साम्य स्थिति पर इसकी स्थितिज ऊर्जा क्या होगी, न्यूनतम होगी। अगला क्वेश्चन बच्चा, विस्थापन का मान बढ़ाने से दोलन का आवर्तकाल, अगर विस्थापन का मान बढ़ा देंगे तो दोलन के आवर्तकाल पर क्या प्रभाव पड़ेगा, तो बच्चा आवर्तकाल क्या हो जाएगा, बढ़ जाएगा। विस्थापन का मान बढ़ेगा तो दोलन का आवर्तकाल क्या होगा? बढ़ेगा। ऑप्शन नंबर बी, दोनों नोट कर लीजिए। आ जाइए अगला क्वेश्चन, त्वरण का मान बढ़ाने पर आवर्तकाल पर क्या प्रभाव पड़ेगा? अगर त्वरण का मान बढ़ा देते हैं तब आवर्तकाल पर क्या प्रभाव पड़ेगा? तब आवर्तकाल पर, तब भी आप कहेंगे बच्चा घट जाएगा। अगर त्वरण का मान बढ़ा दें, त्वरण का मान बच्चा बढ़ा देंगे तो टी क्या करेगा? घट जाएगा, यानी आप कहेंगे बी। आपने फार्मूला नहीं देखा, टी बराबर two pi under root L by G, तो जी क्या है? वन बाई जी है ना, तो T proportional to one by G, तो आवर्तकाल बढ़ेगा तो गुरुत्वीय त्वरण यानी त्वरण क्या होगा बच्चा? घट जाएगा, घट जाएगा। आवर्तकाल घटेगा तो गुरुत्वीय त्वरण क्या होगा? बढ़ जाएगा। इसी गुरुत्वीय त्वरण को त्वरण कह रहा है, कंफ्यूज मत होइएगा। आइए अगला, सरल आवर्त गति में किसी कण के विस्थापन धीरे धीरे घटता है, इसका उसका आवर्तकाल कह रहा है कि सरल आवर्त गति में किसी कण का विस्थापन धीरे धीरे घटता है तो उसका आवर्तकाल क्या होगा? उसका आवर्तकाल क्या हो जाएगा? तो उसका आवर्तकाल बच्चा कम हो जाएगा। अगर धीरे धीरे विस्थापन घटेगा तो आवर्तकाल भी क्या होगा? घटेगा। सेम होगा, अगर ये बढ़ेगा तो ये बढ़ेगा, अगर ये घटेगा तो ये भी घटेगा। खत्म। अगला क्वेश्चन और लास्ट है, सरल आवर्त गति करने वाले वस्तु का, सरल आवर्त गति करने वाले वस्तु का क्या होगा भाई? सरल आवर्त गति करने वाले वस्तु का, हाँ बताइए क्या हो जाएगा, क्या आंसर आएगा? तो कहेंगे विस्थापन और त्वरण क्या होते हैं बच्चा? बदलते रहते हैं। विस्थापन और त्वरण क्या होते हैं? बदलते रहते हैं। खत्म, क्लियर हो गया। आगे चले, और आपके लिए बच्चा ये सुपर फास्ट रिवीजन, रिवीजन का क्लास है जिसमें आपके बेहतरीन क्वेश्चन तैयार होते हैं, बेहतर से बेहतर क्वेश्चन मिलता है, जहां पर आप बेहतरीन तरीके से इसको सॉल्व करते हैं, दिए गए प्रश्नों को हल करते हैं। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।